देश भर में इन दिनों चुनावी मौसम अपने पूरे खुमार पर है। चाहे वो पक्ष का नेता हो या विपक्ष का नेता हो, हर नेता की बयानबाजियां इन दिनों जोरों पर है। इसी बीच पिछले दिनों Gujarat और Uttarakhand में Uniform Civil Code यानी समान नागरिक संहिता लागू करने का जिक्र हुआ था और इसको लागू करने को लेकर कमेटी का भी गठन किया गया था। अब इसी को लेकर मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने समान नागरिक संहिता को लेकर एक बड़ा बयान दिया है और कहा है कि मध्य प्रदेश में भी जल्द ही इसको लेकर कमेटी का गठन किया जाएगा। दरअसल मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान सेंधवा के चाचरिया में पेसा जागरूकता सम्मेलन में एक सभा को संबोधित कर रहे थे। इस दौरान उन्होंने आदिवासी समुदाय की जनता को पेसा एक्ट की जानकारी दी और इसके लिए जागरूक किया। इसी के साथ CM Shivraj Singh Chauhan ने कहा कि अब समय आ गया है कि देश में समान नागरिक संहिता लागू होनी चाहिए। CM Shivraj ने यह सवाल किया है कि एक ही देश में दो विधान क्यों हैं? समानता के लिए नागरिकों को एक समान अवसर मिलने चाहिए। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने कार्यक्रम में मौजूद महिलाओं की आवाज में आवाज मिलाते हुए यह भी कहा कि पुरुषों को एक ही शादी करनी चाहिए, सभी को एक ही पत्नी रखने का अधिकार होना चाहिए। वहीं उन्होंने यह भी कहा कि आदिवासी बेटी की शादी करके लोग उसके नाम पर जमीन खरीद लेते हैं और फिर सरपंच का चुनाव लड़ते हैं। इसके जरिए लोग बहुत फायदा उठा रहे हैं। ऐसे में CM Shivraj ने यह भी स्पष्ट किया है कि छल कपट या धर्मांतरण से ली गई आदिवासी की जमीन ग्राम सभा के जरिए वापस दिलाई जाएगी। इसी तरह की तमाम बड़ी खबरों से जुड़े रहने के लिए बने रहिए punjabkesari.com के साथ।